मुंबई नासिक हाईवे पढगा के पास नासिक से थाने के वागले स्टेट चिकन का कारोबार करने वाले कारोबारी अजीज बॉयलर्स की बुलेरो टेम्पो दुरगटना का शिकार हो गई जिसमें 840 नग मुर्गया थी जिनका कुल वजन 2300 किलो था इस दुरगटना में आदे से जादा मुर्गयों की मौत हो गई है ऐसा अजीज बॉयलर्स के मालिक ने एक्सप्रेस नियूज हिंदी को जानकारी दी है मिली जानकारी के मुताबिक बुलेरो टेम्पो में अजीज बॉयलर्स जो की थाने के वागले स्टेट में चिकन के होलसेल और रिटेल का व्यवसाय करते है रोजमर्णा की तरह अजीज बॉयलर्स की बुलेरो टेम्पो नासिक के फार्म हाउस से 840 मुर्गियां जिनका वजन 2300 किलो था लेकर थाने की दिशा में भोर में निकली थी यह बुलेरो टेम्पो अभी पड़गा टोल नाके के पास पहुची ही थी कि वहीं पेट्रोल पंप से अचानक एक कंटेनर बाहर निकलाया जिसे देख ड्राइवर ने तुरंत एमर्जेंसी ब्रेक लगाया लेकिन गाड़ी रुकने से पहले अनियंतरित होते हुए पलड़ गई जिसमें साड़े 300 से 400 मुर्गियों की मौथ हो गई घटना की जानकारी मिलते ही घटना स्थल पर क्रेन को बुला कर बुलेरो गाड़ी को सीधा करने के बाद दूसरी गाड़ी में बची हुई जिन्दा मुर्गियों को थाने के वागले स्टेट तक पहुचा दिया गया ऐसी जानकारी अजीज बॉयलर्स के मालिक ने एक्सप्रेस न्यूज हिंदी को दी है